हेई गाईज वेलकम बैक टो मैं नीव ब्लोग प्रतिभायन कुजीन आज हम बनाने जा रहे हैं सोया भेज ट्राय मंचूरियन बिल्कुल यह आसान तरीके सब घर में इसे बना सकते हैं और यह बहुत ही जल्दी बन जाती है तो हमें सबसे पहले चाहिए पत्ता गोबी मतलब बन टेबल इस्पून चॉप किया हुआ अधरक लिया है चार लशन की कलिया चॉप कि वी ली है और दो हरी मिर्च लिए जिसको मैंने लंबे साइज में कट कर लिया है और थोड़ा सा बारिक प्लत पशिए अधर मिर्च लिया है यहां मैंने एक कटोरे से थोड़ा कम सोया चंक लिया है और इसे दस मिनट पहले सोग करके रख दिया था अब इसका सारा पानी निचोर के अब इसे हम अच्छे से वास्ट कर लेंगे और इसे ग्राइंडर मशीन की सायता से इसे ग्राइंड कर लेंगे अब देख सकते हैं कि यहां मैंने ग्राइंड कर लिया है अब हमें एक बर्तन में बारी कटा हुआ पत्तागों भी लेना है ग्राइंड किया हुआ सोया चंक लेना है ग्रेट किया हुआ गाजर लेना है और इन सारे चीजों को हम मिला लेंगे आप चाहे तो और सबजी या इस रीक्स कर सकते हैं और यहां 4 tablespoon हम आरा होड डालें गे теперь घालेघ़ cash जोавливाल है कि इसम चीजों को हम अच्छे से मिला लेंगे और इसकी चोटे चोटे हम बॉल्ल बना लेंगे आप इसी तरह से इसे चोटे चोटे अपने साइज के हिसाभ से हैं और बॉल्स तैयार कर लीजिए पता गोबी में काफी मातरा में मौश्यर होता है अगर आप इसे बारी कट करेंगे तो इसमें ज्यादा मौश्यर नहीं होगा लेकिन आप इसे जैसे ही ग्रेट करेंगे तो इसमें मौश्यर रहोगा तो आप इसका पानी निकाल दीजेगा तब इसको आप यूज कर सकते हैं तो यहां पे मैंने बारी कटा है तो इसमें ज्यादा मौशय नहीं था हम देख सकते हैं कि यहां पे मैंने सारे बॉल्स त्यार कर लिए हैं अब हम गैस को आन कर लेंगे और एक फ्राई légengे और इसमें मैंने एक कप के करीव रिफाइन आउयल डाला है और इसे गर्म करेंगे गर्म हो जाने के बाद हम इसमें सारे बॉल्स को थोड़े थोड़े करके फ्राई करेंगे हमें एक ही बार में सारे बॉल्स को फ्राई नहीं करना है और हमेशा हम medium to low flame में इसे फ्राई करेंगे हमें high flame में फ्राई नहीं करना है और इसी तरह पलट पलट कर golden brown होने तक हम इसे fry करेंगे आप देख सकते हैं कि यह brown हो चुका है अब हम इसे plate में निकाल लेंगे यह मैंने सारे balls fry कर लिये हैं अब हम gas on करेंगे और हमें एक कड़ाई पेन लेना है और इसमें मैंने 4 टेवल स्पून के करीब रिफाइन ओयल दिया है अब हम यहाँ पे ग्रेट किया हुआ अधरक डालेंगे उसके बाद चाप किया हुआ यहाँ पे लसन डालेंगे बारी कटा हुआ इसमें प्यास डालेंगे और इन सारे चीजों को मिला के फ्राइ कर लेंगे आप इसी तरह से थोड़ देर के लिए इसे फ्राइ कर लीजिएगा अब इसमें हम ग्रीन चिल्ली डालेंगे इसे भी मैंने बारी कट कर लिया था और यहाँ में थोड़ा सा सिम्ला मिर्च डालेंगे और इन सारे चीजों को मिलाए में फ्राइ अब देख सकते हैं अशा हम एक कप के क Jawaring पानी ढालेंगे लें भी हम लें आ ऐसे सारे अब यह में वेन दूधिके कम नमक ड्रहु नालेंगे यहां मैंने दो बड़े चमच टैमेटो सॉस लिया है आप चाहे तो ग्रीन चिली सॉस भी डाल सकते हैं बड़ मैं यहां नहीं डाल रही हूँ और इसे ऐसे ही आप फुड़ा मिला लिजे अब हम इसमें वन टेबल स्पून सोया सॉस डालेंगे इसे भी थोड़ा मिला लेंगे और यहां पे मैंने वन टेबल स्पून विनीगर डाला है इसे भी मिला लेंगे और यहां पे मैंने वन टेबल स्पून मंचुरियन मसानल लिया है यह आप चाहे तो इसकीप कर सकते हैं ग्रेवी की थिकनेस के लिए यहां मैंने वन टेबल इस्पून के करीब आरा रोड एज कॉन फ्लोर लिया है इसमें पानी डाल के इसका गोल बना लेंगे और इसमें हम डाल देंगे और इसे थोड़ा मिला लेंगे अब हम फ्राई किया हुआ सारे बॉल्स को इसमें डाल देंगे और इन सारे चीजों को हम मिला लेंगे मिडियम फ्लेम में ही हमें इसे दो मिनर तक थोड़ा फ्राई करना है आप देख सकते हैं कि इसकी थिकनेस बहुत अच्छी हो गई है और हमें इसे और ज्यादा ड्राई नहीं करना है और आपको अगर थोड़ी ग्रेवी चाहिए तो आप इसमें और पानी एड़ कर सकते हैं और इसकी क्वांटिटी को थोड़ा बढ़ा सकते हैं आप यहां देख सकते हैं कि अंदर तक इसकी ग्रेवी चली गई है और यह थोड़ा सौप्ट हो गया है तो एपरोक्स हमारी यह ड्राई सोया भेज मंचूरियन बनकर तयार है अब आप इसे प्लेट में निकाल सकते हैं और सर्व कर सकते हैं आप चाहे तो इसके उपर आप धनिया पता डाल सकते हैं और थोड़ा गरम मसाला डाल सकते हैं अब मैं इसे यहां प्लेट में निकाल लूँगी आई होप आपको आज की रेसिपी पसंद आई हो तो घर पर बनाकर इसे जरूर ट्राई कीजेगा और हमसे कॉमेंट बॉक्स पर जरूर सेयर कीजेगा और मेरे नेक्स्ट अपडेट के लिए मेरे चैनल को लाइक, सेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा फिर मिलते हैं आपसे नियू ब्लॉग में थैंक्यू फॉर वाचिंग